हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं आपका चैनल INVESTMENT ka bazar और इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं SAIL Share के ऊपर। दोस्तों SAIL Share आज सौ रुपये का जो लेवल है वो तोड़ता हुआ देखने को मिला है और दोस्तों शेयर में लगभग दोस्तों आज साढ़े चार प्रतिशत से भी ज़्यादा की गिरावट होती हुई देखने को मिल रही है। सौ रुपये का आंकड़ा दोस्तों शेयर क्रॉस करता आप कह सकते हैं कि डाउनफॉल की तरफ जाता हुआ देखने को मिला है। नाइन्टी सिक्स रुपीज़ नाइन्टी फाइव पैसे के लेवल्स पर स्टॉक अभी ट्रेड कर रहा है। क्या करना चाहिए इन लेवल्स पर, क्या ऐड करना चाहिए या फिर सेल करना चाहिए, और क्या होंगे 26 अप्रैल के टारगेट, स्टॉप लॉस और रेजिस्टेंस। तो वीडियो को एंड तक देखिएगा, वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करिएगा, शेयर करिएगा, सब्सक्राइब करिएगा दोस्तों। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहली अगर खबर की बात करें तो पाँच दिन पहले खबर आती है, Rakesh Jhunjhunwala cut stake in SAIL, stock falls लगभग दोस्तों एक परसेंट। जी हाँ दोस्तों, राकेश झुनझुनवाला सर एस इन्वेस्टर ने लगभग एक परसेंट की हिस्सेदारी SAIL Share में घटाते हुए देखने को मिले और उसके बाद से जो डाउनफॉल देखने को मिला है स्टॉक में, आप देख सकते हैं लगभग दस परसेंट की गिरावट शेयर में दर्ज हुई है। एक सौ छह रुपए के लेवल्स से स्टॉक अभी लगभग नाइन्टी सिक्स रुपीज़ नाइन्टी फाइव पैसे के लेवल्स पर आ गया है। तो काफ़ी बड़ा ब्रेकडाउन आपको SAIL Share में देखने को मिल रहा है। और अगर टेक्निकल सपोर्ट की बात करें तो नाइन्टी सिक्स रुपीज़ एक बहुत तगड़ा सपोर्ट है। अगर वो सपोर्ट शेयर तोड़ देगा तो गिरावट नाइन्टी रुपीज़ तक बन सकती है। बट होप सो उस लेवल से एक अच्छी रिकवरी आपको SAIL Share में कल के दिन देखने को मिल सकती है। वहीं अगर बात करें ब्रोकिंग हाउसेस की, तो इसी बीच ब्रोकिंग हाउसेस के भी टारगेट्स आए तो वो तो दोस्तों काफ़ी बुलिश नजर आ रहे हैं। SAIL Share पर सेंट्रम बुक ब्रोकिंग ने लगभग दोस्तों दो सौ रुपये का टारगेट दिया है SAIL के अंदर और आईआईएफएल सिक्योरिटीज ने लगभग एक सौ सत्रह रुपये का टारगेट दिया है। और डेफिनेटली ब्रोकिंग हाउसेस की तरफ काफ़ी अच्छा टारगेट नजर आ रहे हैं। वहीं अगर आज के मार्केट की बात करें तो मार्केट में आज भारी गिरावट होती हुई देखने को मिली, क्योंकि दोस्तों यूएसए में दोस्तों लगभग आपको डाउ जोन्स में लगभग आप कह सकते हैं कि भयंकर गिरावट होती हुई देखने को मिली है। वहीं अगर बात करें दोस्तों आज निफ्टी की, तो आप देख सकते हैं दो सौ अट्ठारह अंकों की गिरावट देखने को मिली है। अट्ठारह हजार का निफ्टी अब सोलह हजार आठ नौ सौ के लेवल्स पर आ गया है। इंट्राडे में कई बार दोस्तों निफ्टी सत्रह हज़ार सौ, सत्रह हज़ार पचास के ऊपर ट्रेड करता हुआ देखने को मिला, लेकिन सस्टेन नहीं कर पाया मार्केट को। और आप कह सकते हैं कि एट द एंड स्टॉक में गिरावट दर्ज होती है। प्लस दोस्तों मेटल इंडेक्स, जब मेटल इंडेक्स से दोस्तों लगभग तीन परसेंट का डाउनफॉल दिखाएँगे तो दोस्तों स्टॉक्स का गिरना तो तय है। वहीं अगर बात करें टॉप लूजर की तो Hindustan Zinc is the top loser and उसके बाद नालको, एनएमडीसी एंड SAIL, ये चारों पाँचों स्टॉक्स आपको आज भयंकर गिरावट करके दिखाया है। और सबसे ज़्यादा अगर गिरावट की बात करें तो हिंदुस्तान जिंक में गिरावट होती हुई देखने को मिली है। वॉल्यूम की अगर बात करें तो इन चारों शेयर में सबसे ज़्यादा वॉल्यूम आज SAIL Share में बनती हुई देखने को मिली है, क्योंकि लोगों ने आज गिरावट का स्टॉक में फ़ायदा उठाया है। वहीं अगर बात करें दिन की रेंज की शेयर की तो सौ रुपये दस पैसे तक शेयर जाता है। प्रीवियस क्लोज की अगर बात करें तो एक सौ एक रुपये चालीस पैसे पर निन्यानवे रुपये पचास पैसे पर स्टॉक का ओपन आता है। शुरुआत से दोस्तों आप कह सकते हैं कि स्टील सेक्टर्स के लिए काफ़ी नेगेटिव न्यूज़ निकल कर आ रही थी कि जो यूएसए में स्टील कंपनीज है वो छः छः सात सात परसेंट गिरते हुए देखने को मिली है। प्लस स्टील के जो प्राइजेज है वो पिछले पाँच से सात दिनों में लगभग चार चार पाँच पाँच परसेंट ड्रैग होते हुए देखने को मिले। इसके कारण गैप डाउन ओपनिंग मिलती है शेयर को। नाइन्टी नाइन रुपीज़ फिफ्टी पैसे पर शेयर ओपन होता है और धीरे धीरे दोस्तों स्टॉक आपको गिरता जाता है। सबसे पहला लेवल 98 का। 97 का। और इवन स्टॉक ने आज 96 रुपीज़ फिफ्टी पैसे का लो लगा है। बट होप सो स्टॉक ने आप कह सकते हैं कि लो से लगभग 50 पैसे ऊपर क्लोजिंग दी है और डेफिनेटली आप कह सकते हैं कि स्टॉक में आपको कल के दिन हो सकती है एक बड़ी तेज़ी। वहीं अगर बात करें आज ब्लॉक डील्स की तो 38 ब्लॉक डील्स आज शेयर में दर्ज हुई है। शेयर 36 परसेंट आप कह सकते हैं कि दूर है अपने बावन हफ्तों के हाई से लगभग 148 या फिर 150 रुपए का शेयर का बावन हफ्तों का हाई था। एंड अगर बात करें दोस्तों एफएनओ से तो एफएनओ से आप कह सकते हैं कि एक नेगेटिव खबर निकल कर आ रही है कि स्टॉक में शॉर्ट बिल्डअप होता है। और जब भी दोस्तों स्टॉक में शॉर्ट बिल्डअप होता है तो एक शॉर्ट कवरिंग आपको डेफिनेटली देखने को मिलती है। और मुझे भी लगता है कि दोस्तों SAIL Share में आने वाले एक से दो दिनों में एक तगड़ी शॉर्ट कवरिंग आपको देखने को मिल सकती है। वहीं अगर टेक्निकल्स की बात करें, टेक्निकली स्टॉक अभी वेरी बेरिश जोन में ट्रेड कर रहा है, क्योंकि दोस्तों 106 से लेवल से शेयर अभी 96 के लेवल पर आ गया है, तो जो कि काफ़ी ज़्यादा आप कह सकते हैं कि निराशाजनक है। इसलिए दोस्तों अभी शेयर वेरी बेयरिश जोन में ट्रेड कर रहा है। वहीं अगर दोस्तों स्टॉक के रेजिस्टेंस की बात करें तो एज आई अर्लियर सेड 96 रुपीस एक बहुत तगड़ा रेजिस्टेंस है एंड 98 रुपीस 73 पैसे, जो कि अब सपोर्ट का लेवल था, अब वो रेजिस्टेंस का काम करेगा। और अब 98 73 का अगर रेजिस्टेंस स्टॉक क्रॉस कर देगा तो आप कह सकते हैं कि 100 रुपीस का जो लेवल है वो शेयर डेफिनेटली क्लियर कर देगा। तो मेरी यही सलाह है नाइन्टी सिक्स रुपीज़ के स्टॉप लॉस के साथ स्टॉक में आप खरीदारी करके चले और एक सौ एक रुपये तक का लक्ष्य आपको कल के दिन शेयर में देखने को मिल सकता है। वहीं अगर बात करें आईसीआईसीआई डायरेक्ट की, तो उन्होंने आप कह सकते हैं कंपनी के नंबर्स का अनुमान लगाया और लगभग दोस्तों क्यू फोर में जो पीएटी है, प्रॉफिट आफ्टर टैक्स है, उसमें 50% से भी ज़्यादा की गिरावट आ सकती है, ऐसा आईसीआईसीआई डायरेक्ट का मानना है। इसके कारण भी दोस्तों आप कह सकते हैं कि लोगों का भरोसा जो है वो स्टील सेक्टर की कंपनी SAIL से उठता हुआ देखने को मिला है। वहीं अगर बात करें ब्रोकर रिसर्च की, तो शेयर खान ने भी इसी बीच आप कह सकते हैं कि रिसर्च का टारगेट दिया और लगभग डेढ़ सौ रुपये का टारगेट शेयर खान की आप कह सकते हैं कि ब्रोकर ने दिया है। वहीं अगर बात करें आज की वॉल्यूम की, तो पिछले दिन से लगभग दोस्तों दुगना वॉल्यूम होती हुई देखने को मिली है, लगभग टू एक्स से भी ज़्यादा पाँच करोड़ शेयर्स दोस्तों ट्रेड होते हुए देखने को मिल रहे हैं आपको इस कंपनी में। नाम है इसका SAIL. वहीं अगर बात करें दोस्तों स्टॉक के चार्ट्स की, तो पहले तेजी करी, गिरावट करी, तेजी करी, गिरावट करी, तेजी करी, गिरावट करी, एंड अगेन दोस्तों तेजी करी एंड गिरावट करी। और जब भी ये शेयर ने गिरावट करी है देन अगेन दोस्तों आप कह सकते हैं कि स्टॉक में तेजी बनी है। और मुझे अभी भी ये लगता है कि दोस्तों ये गिरावट करेगा, ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों नाइन्टी सिक्स रुपीज़ तक ये स्टॉक गिरावट करेगा। एंड अगेन दोस्तों आप कह सकते हैं कि एक सौ दस रुपये तक के स्टॉक खड़ा हो सकता है। तो मेरी यही सलाह है कि आप इस स्टॉक में आई, आई बाइंग कर सकते हैं, नाइन्टी सिक्स रुपीज़ का स्टॉप लॉस लेके बाइंग कर सकते हैं और आने वाले एक से दो हफ्तों के अंदर अंदर शेयर 105 से 107 रुपये तक का लक्ष्य डेफिनेटली तौर पर दिखा सकता है। एंड अगर लॉन्ग टर्म के टारगेट की बात करें तो दो साल का वेट करिए, दो साल के अंदर ये शेयर 200 के पार डेफिनेटली होता हुआ देखने को मिलेगा। और डेफिनेटली जिन्होंने भी आपके सकते कि डेढ़ सौ रुपये के लेवल्स पर लिया है, एक सौ बीस रुपये के लेवल्स पर लिया है, ये काफ़ी अच्छा जोन है। Ninety rupees, ninety nine rupees, ninety five rupees काफ़ी अच्छा जोन है। इस जोन में आप अपने स्टॉक में एवरेज कर सकते हैं। तो दोस्तों दैट्स इट फॉर वीडियो. अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करिएगा, शेयर करिएगा, सब्सक्राइब करिएगा दोस्तों। Thank you friends for watching this video.